हाई, सु आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारी न्यू बोर्ड इग्जाम्स की यूट्यूब सीरीज के बारे में सो आपको पता होगा फिजिक्स के काफी कम लेक्चर्स मैं लेता हूँ लास्ट यर मैंने 54 लेक्चर्स यूट्यूब पे लिए थे बट आपको पता है कॉलिटी में कभी कॉंप्रोमाईस नहीं होता है तो उसी प्रकार से 2024 के लिए मैं 16 लेक्चर्स यहाँ पर लेने वाला हूँ बट आप कॉलिटी पहले ही गैस कर सकते हैं So yes, finally समय आ गया है, the time has come So यह है हमारा नया schedule for the 2024 batch आप चाहो इसका screenshot ले सकते हो 2 January से यानि 2024, 1st January आप आराम कर सकते हो यहाँ दूसरा subject पढ़ सकते हो यहाँ planning कर सकते हो, 2nd January से आप physics की पढ़ाई start कर सकते हो So जो average students हैं, वो इस one shot series को देखेंगे, तो उनका brushing अच्छे से हो जाएगा जो topper students हैं, वो अगर इस one shot series को देखेंगे, तो उनका confidence और बढ़ जाएगा और जो below average students हैं, वो इस series को देखेंगे, तो उनको physics समझ में आने लगेगी So यहाँ पर 2nd January से हम start करेंगे, then 5th January, 9th January, so basically कुछ pattern ऐसा रखा है कि Tuesday और Friday को आपके lectures होंगे So आप अपना time table उसे साब से fix कर सकते हो, अब जैसे ही मैं कहूंगा Tuesday और Friday कहूंगे तो students बोलेंगे, सर 16 दिन में 16 chapter लेके खतम कर दो, मैं आपको वापस से बता दूँ, यह one shot वैसे नहीं है, जैसे आप देखते आए हो काफी जादा अलग build-up के होते हैं, काफी जादा अलग प्रकार के होते हैं, आपको first वाले lecture से ही सारी चीज़ें clear हो जाएंगी So सारी चीज़ें होने वाली है YouTube पे, description में, telegram group का link given है, उसमें join हो जाईए ताकि आपको reminder मिलता रहे As well as, वैसे तो मैं subscribe के लिए नहीं कहता हूँ, बढ़ यहाँ पर आप subscribe करोगे तो आपको feed पे one shot खुदी नजर आने लगेगा समय हमने रखा है इसका पांच बजे से, तो पांच बजे शार्प प्रीमियर स्टार्ट हो जाएगा, यह सारी डेट से 2 जैनवरी, 5 जैनवरी, 9, 12 ऐसे करते करते हैं यहाँ पर, 16 फैप तक हमारा syllabus यहाँ पर खतम होगा अब कोई-कोई student आएगा comment, मुझे विश्वास है इस बात का, सर 16 फैपररी तक क्यों ले रहे हो, जैन में ही कर दो, सो मैं एक बात बता दूँ Students का break क्यों लगता है, link क्यों तूटता है उनका, because backlog जमा होते जाता है यहाँ पर backlog जमा ही नहीं होगा, दो जैन्वरी को, पांच बजे, ना दोके तयार होके देख लो, नहीं देख पाए किसी कारण, तीन जैन्वरी को देख लो, नहीं देख पाए, चार जैन्वरी को देख लो, यानि next chapter होने से पहले, आपके पास तीन दिन का समय है आपका सारा physics यहाँ पर revise हो जाएगा, बस देर किस बात की support बनाये रखना, इस वीडियो को share करें, जितना जादा हो सकता है, टेलिग्राम ग्रूप में join हो, as well as इसका screenshot ले ले, and that's it, मिलते हैं सीधा, one shot CDs में, मैं थोड़ा सा side हो जाता हूँ, ताकि आप इसका screenshot ले पाएं, okay, so मिलते हैं जल्दी, अगली वीडियो में, wish you the best